नमस्कार, Raaznama Tv पर आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ।
मणिपुर में दो महिलाओं को निर्वस्त्र घुमाने के मामले में दो और आरोपी अरेस्ट किए गए। गुरुवार रात तक चार आरोपी गिरफ्तार हुए। मुख्यमंत्री एन बीरेन सिंह ने कहा, सरकार अपराधियों के लिए मौत की सजा पर विचार कर रही है। इससे पहले सुबह पहले एक आरोपी को और शाम को एक को गिरफ्तार किया गया। यह घटना चार मई को राजधानी इंफाल से लगभग 35 किलोमीटर दूर कांगपोकपी जिलों में हुई। इसका वीडियो बुधवार को सोशल मीडिया पर वायरल हुआ था। वीडियो में दिखाई दे रहा है कि दो महिलाओं को निर्वस्त्र करके कुछ लोग ले जा रहे हैं, उनसे अश्लील हरकतें कर रहे हैं। घटना के विरोध में गुरुवार सुबह मणिपुर के चूराचांदपुर में प्रदर्शन शुरू हो गया। हजारों लोगों ने काले कपड़े पहनकर प्रदर्शन किया और आरोपियों की गिरफ्तारी की मांग की। महिलाओं को नग्न घुमाने के मामले में सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि वीडियो देखकर हम बहुत परेशान हुए। हम सरकार को वक्त देते हैं कि वो कदम उठाए। अगर वहां कुछ नहीं होता तो हम कदम उठाएंगे। वहीं पीएम मोदी ने कहा कि इस घटना ने 140 करोड़ भारतीयों को शर्मसार किया है। किसी भी गुनाहगार को बख्शा नहीं जाएगा। मणिपुर पुलिस ने किडनैपिंग, गैंगरेप और हत्या का मामला दर्ज कर आरोपी को गिरफ्तार कर लिया है। बाकियों की तलाश जारी है। मणिपुर सीएम एन बीरेन सिंह ने कहा है कि हम सभी आरोपियों की मौत की सजा दिलाने के लिए हर संभव प्रयास करेंगे।
इसी के साथ बने रहिए Raaznama Tv के साथ। धन्यवाद।